हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे आंवले की चटनी। आंवले से कई स्वादिष्ट और फ़ायदेमंद चीज़ें तैयार की जाती हैं, जिसमें से एक है आंवले की चटनी। इसे आप झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसमें विटामिन सी अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने में भी मदद करता है। जिसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए, आइए देखें। हरा धनिया 100 ग्राम, आंवला 100 ग्राम, काली मिर्च 9 या 10, हींग 1 पिंच, जीरा आधा छोटी चम्मच, नमक 1 छोटी चम्मच या स्वाद अनुसार, हरी मिर्च 2। आंवले की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले आंवला, हरा धनिया, हरी मिर्च धोकर सुखाकर ले लीजिए। अब आंवले को चाकू की सहायता से छोटे-छोटे पीस में काट लें। इसी तरह सारे पल्प को निकाल लें और बीज को हटा दें और हरी मिर्च की डंठल हटाकर दो टुकड़ों में काट लें। इसके अलावा धनिया के मोटे डंठल को निकाल दें और धनिया को बारीक या मोटा-मोटा काट लें। अब मिक्सर जार लें, उसमें आंवला और हरा धनिया, हरी मिर्च, नमक, हींग, जीरा, काली मिर्च डाल दें। साथ ही थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बना लें। और एक या दो मिनट के लिए ब्लेंड कर लें। अब आंवले की तीखी स्वादिष्ट चटनी बनकर तैयार है। अब इस चटनी को बाउल में निकाल लें। अब बाकी बची सामग्री से भी इसी तरह पेस्ट बनाकर तैयार कर लीजिए।
हमारी चटपटी आंवले की चटनी बनकर तैयार है। आप इस चटनी को खिचड़ी, दाल, चावल, सब्जी, रोटी या किसी भी snacks के साथ खा सकते हैं और इस चटनी को साफ एयर टाइट कंटेनर में भरकर फ्रिज में रखकर एक हफ्ते तक यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching. ऐसी और भी easy to cook, instant, homemade food recipes के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ऐसी और भी चटनी की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर हैं, आप वहाँ चेकआउट कर सकते हैं। और मेरी रेसिपीज़ को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।